सभी डिफेंस pensioner बंधु को Narendra Kumar wellness consultant entrepreneur trainer की ओर से नमस्कार। मैं आज आप सबों को sparsh की जो विशेष ट्रेनिंग श्रृंखला मैंने प्रारंभ किया है, इसमें स्वागत करता हूं। और आज हम बात करेंगे sparsh की कई तरह की परेशानी जो आ रही है, विशेषकर बुजुर्ग लोगों को, वो फैमिली pensioner को, senior citizen, super senior citizen को, उनको यात्रा, sparsh की यात्रा किस तरह से सुगम हो, सहज हो, इसके लिए मेरा भरपूर प्रयास रहता है और मुझे उम्मीद है आप लोग लाभ उठा रहे होंगे। आज मैं एक खास विषय पर बात करने जा रहा हूं और वह है कि अगर आपका माइग्रेशन हो चुका है, माइग्रेशन हो चु-, हो चुका है, इसके बारे में मैंने तमाम वीडियो बनाया कि किस तरह से आपको पता चले माइग्रेशन होने के बाद कौन सी कार्रवाई करना है, सक्सेसफुल लॉगिन किस तरह से करना है। आज की इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं कि आपने सक्सेसफुल लॉगिन कर लिया, न्यू password रीसेट कर लिया, क्रिएट कर लिया, याद कर लिया, अब आपको पोस्ट लॉगिन, सक्सेसफुल लॉगिन आपने जब कर लिया तो कौन-कौन सी कार्रवाई करना। तो उस कार्रवाई में सबसे अहम हिस्सा होता है कि आपको अनिवार्य कुछ डिक्लेरेशन देना, मैंडेटरी डिक्लेरेशन देना है, उसे किस तरह से आगे बढ़ना है, ये मैं इस वीडियो में प्रमुखतः कवर करने जा रहा हूं। आप सबों से वीडियो में प्रारंभ करूं इससे विनम्र निवेदन करता हूं कि अगर आप हमारे Living Happily YouTube channel में पहली बार आए हैं या फिर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो निडर होते हुए आप सब्सक्राइब करें। पहली बार हो सकता है जीमेल का आईडी वहां पूछा जाए, आप सब्सक्राइब करें, इससे हमारे मनोबल बढ़ते हैं, जिससे मैं और भी बेहतर वीडियो बना सकता हूं, बड़ी टीम लगा सकता हूं जो कि आपके लिए प्रमाणिक सूचना ला सकते हैं, बेहतर एडिटिंग कर सकते हैं। आप सब जब लाइक करते हैं तो हमारा और भी उत्साह बढ़ता है। आप अपने सगे संबंधियों के साथ भी साझा करें ताकि वो भी लाभान्वित हों, और बेल आइकन तो अवश्य ही पुश करें ताकि मेरे द्वारा लोड किए हुए सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे निर्बाध रूप से। तो आइए हम sparsh के बारे में बात करते हैं कि sparsh अगर आपका सक्सेसफुल लॉगिन हो गया है तो लॉगिन करने के बाद क्या करना है, मैंडेटरी डिक्लेरेशन किस तरह से सबमिट करना है। तो आपने सबसे पहले अपने यूजर क्रेडेंशियल यानी कि sparsh यूजर आईडी जो कि 12 लेटर का password, 12 लेटर का जो sparsh PPO number था, जीरो वन सफिक्स करके सर्विस pensioner ने और जीरो टू सफिक्स करके फैमिली pensioner ने और अपने जो password क्रिएट किए थे इससे लॉगिन कर लिए, welcome करके आपका नाम आ गया। अब जैसे ही आप करेंगे यहां से आपको कुछ जरूरी इंफॉर्मेशन आपसे मांगे, मांगी जाएगी, जैसे री एम्प्लॉयमेंट के बारे में, ओवर पेमेंट किया गया है, अगर ओवर पेमेंट कर दिया जाता है तो रिकवरी देना होगा, आधार नंबर वगैरह देना है। इसके लिए आपको यहीं जब मैंडेटरी डिक्लेरेशन करते रहेंगे तो सी डैक, जहां की आधार की सारी बायोमेट्रिक है, ये दोनों को इंटरफेस कराता है, आधार और ऑथेंटिकेशन पेज से कराया जाएगा, जहां की आपसे आधार नंबर पूछा जाएगा, सेंड ओटीपी क्लिक करना होगा, तब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पर ओटीपी आएंगे और उस ओटीपी को आप फिर से जब देंगे तो यह ऑथराइज हो जाता है, उनके अपने डाटा को साझा करने के लिए वो अधिकृत हो जाते हैं और तब फिर आपको सबमिट करते हैं। आप जब सबमिट कर देते हैं तब आपको कुछ कार्रवाई और करने होते हैं और फिर वो लॉग आउट हो जाएगा। पहला बार जब ये सब करेंगे ओटीपी वगैरह तो लॉग आउट हो जाएगा। अब अगला बार जब सक्सेसफुल लॉगिन करेंगे वो आधार नंबर वगैरह डाल के, तब आपसे कुछ अहम जानकारियां पर चेक बटन रहेंगे, रेडियो बटन रहेंगे, ये सब क्लिक करना है, जिसके तहत मुख्यतः आपसे एक्नॉलेजमेंट डिक्लेरेशन होते हैं कि आप स्वीकार करते हैं, आपने सारे टर्म एंड कंडीशन को पढ़ लिया, बड़े-बड़े से लाइन होते हैं। मुख्यतः उसमें यही होता है कि अगर सिस्टम के कारण या ह्यूमन एरर के कारण या पॉलिसी चेंजेस के कारण किसी वजह से इरोनियसली अगर आपको एक्सेस पेमेंट कर दिया जाता है कभी, या तो एरियर की तरह या रेगुलर पेंशन में, तो यह स्पर्श को अधिकार होता है कि आपसे एक्सेस पेड किया हुआ को रिफंड करा सके, जो कि बैंक में भी लेटर ऑफ अंडरटेकिंग हम देते थे और वहां भी बिना दिए हुए हमारा पेंशन प्रारंभ नहीं होता था। इसके साथ ही हम कंसेंट देते हैं कि आधार हम यूज करेंगे, एनुअल आइडेंटिफिकेशन जो हम लाइफ सर्टिफिकेट बोलते हैं, डीएलसी के मार्फत से देते हैं, जीवन प्रमाण के द्वारा देते हैं, तो इसके दौरान हम ऑथराइज करते हैं स्पर्श को कि आप हमारे बायोमेट्रिक को इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसके लिए भी कंसेंट देना होता है, यही मैंडेटरी डिक्लेरेशन के तहत। इसके साथ ही हम कंसेंट देते हैं कि आप हमें नोटिफिकेशन दीजिए। कई लोग को नोटिफिकेशन या डिस्टर्बेंस हो सकता है, इसीलिए स्पर्श पहले ही आपसे कंसेंट ले लेती है कि आप मोबाइल पर और ईमेल आईडी पर चाहते हैं क्या नोटिफिकेशन, तो इसके लिए भी आप अवश्य ही करें ताकि आपको हर एक्टिविटीज को पता चलते रहे। इसके साथ ही री एम्प्लॉयमेंट, आप पुनः कार्य कहीं कर रहे हैं गवर्नमेंट एजेंसी में, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या पीएसबी, पीएसबी में, या बस इतना ही तक काउंट होता है, प्राइवेट वगैरह बिजनेस का काउंट होता नहीं है, तो ये सब के लिए आपको री एम्प्लॉयमेंट डिक्लेरेशन करने होते हैं। फिर टैक्स ऑप्शन भी होते हैं कि न्यू वाले स्कीम में जाना चाहते हैं, ओल्ड वाले में जाना चाहते हैं, इस तरह से कई तरह से डिक्लेरेशन होते हैं जो कि मैंडेटरी हैं। अगर आप नहीं करेंगे तो भविष्य में आपके पेंशन के साथ थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे आप री एम्प्लॉयमेंट अगर यस कर देते हैं तो आपका डीआर जो डियरनेस रिलीफ होता है ये कट के ओनली बेसिक पेंशन ही आता है। तो ये सब जो चीज़ है डिक्लेरेशन, इसे सोच समझ के करना है क्योंकि इसके फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन भी आपको आ सकता है। जब आपने लॉगिन कर लिया सक्सेसफुल, ये सब डिक्लेरेशन भी कर लिया। अब आप यहाँ सर्विसेज के कई तरह के फीचर्स हैं जिसमें आप अब इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें कि प्रमुखतः होते हैं ट्रैक। अगर आपने कोई सर्विस रिक्वेस्ट किया तो इसके ट्रैक कर सकते हैं कि वो अभी पेंडिंग है या प्रोसेस्ड है या कोई ऑब्जर्वेशन है। इसके साथ ही आइडेंटिफिकेशन, जो एनुअल आइडेंटिफिकेशन है, ये आपने कब लास्ट सबमिट किया था, अभी अगला कब ड्यू है, आप अपने प्रोफाइल को देख सकते हैं। प्रोफाइल के तहत आप अपने पर्सनल डिटेल को देख लीजिए, सर्विस डिटेल को देख लीजिए, बैंक डिटेल देख लीजिए, फैमिली डिटेल्स देख लीजिए, ये तमाम इंफॉर्मेशन यहाँ रहेंगे। इसके साथ ही आप ग्रीवियंसेस भी शिकायत कर सकते हैं। अगर कहीं कोई त्रुटियां हैं तो उस त्रुटियां को दूर करने के लिए सर्विसेज मेनू को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इनकम टैक्स डिक्लेरेशन अगर देना चाहते हैं, आपका होम लोन है, एजुकेशन लोन है या किसी तरह से एलआईसी का लिए हैं। हमारे एक मित्र पूछ रहे थे कि आप अगले वीडियो में इस चीज़ को बताइए, तो आपको मैं नमस्ते करता हूं। अपने व्यूअर का नाम तो मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन आप इस वीडियो को देखिए और टैक्स, इनकम टैक्स डिक्लेरेशन के तहत ही दिया हुआ है कि कहां कहां आप लगा रहे हैं डिक्लेरेशन, ताकि आपको वहां से फिर टीडीएस बचेगा। और रिफंड एक साल इंतजार करना पड़ता कई लोगों को कि टीडीएस में बाद में हम रिफंड करें, तो अगर आप यहाँ इनकम टैक्स डिक्लेरेशन दे देते हैं तो आपका टीडीएस नहीं कटेगा, यानी कि टैक्स की कटौती नहीं की जाएगी। ये आप पर ही पर्सनल लाइबिलिटी होती है फाइनल के टाइम आप किस तरह से रिकंसाइल करते हैं। इसके साथ ही फॉर्म 16 भी ले सकते हैं, जो कि आपको पूरा रिकॉर्ड रहता है, कितना आपको पेमेंट किया गया, कितना टैक्स दिया गया है, ये सब का फॉर्म 16 कई जगह इस्तेमाल होते हैं। लोन लेते हैं तो वहाँ भी दिखाना पड़ जाता है। इसके साथ ही अगर कोई एरर है, त्रुटियां हैं आपके प्रोफाइल में, तो इसे भी आप दूर कर सकते हैं ग्रीवियंसेस देके, ईमेल करके, तरह तरह के। तो जब तक आप पूरा लॉगिन नहीं किए सक्सेसफुल, अपने डैशबोर्ड को देखिए, यहाँ डैशबोर्ड सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया है sparsh के द्वारा, जहाँ की आपको welcome किया जाएगा, क्या-क्या फीचर्स है, पर्सनलाइज आपको सब कुछ मिलेंगे और आपको सुविधा भी दी जा रही है कि क्या-क्या आप अपडेट कर सकते हैं। इसके लिए आप डाटा रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अब ये अलग बात है कि कुछ ऑन the spot हो जाते हैं और कुछ में समय लगते हैं। जैसे आप अगर अपना एड्रेस करना चाहते हैं, हर चीज़ के लिए एक डॉक्यूमेंट, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना पड़ता है, जो कि आपको पीडीएफ फॉर्मेट में तैयार रखना पड़ेगा। पीडीएफ या इमेज फॉर्मेट जेपीजी में भी रख सकते हैं, तो आप अपलोड करने के लिए तैयार रखिए। तो कुछ तो इंस्टेंटली सिस्टम के द्वारा ही हो जाता और कुछ जहाँ की डेट ऑफ बर्थ है, नेम है स्पाउज का, इसमें समय लगते हैं। इसके लिए sparsh टीम को यानी कि सिस्टम को अप्रूवल चाहिए रिकॉर्ड ऑफिस से या उनके हेडक्वार्टर से डिफेंस सिविलियन के लिए, या pcda के ही हायर अथॉरिटी उसे वेरीफाई करते हैं अलग डॉक्यूमेंट से, तब करते हैं। तो दो तरह के मुख्यतः होते हैं, कुछ तो आप ऑन the spot ही कर लेंगे और कुछ के लिए वेरिफिकेशन की जरूरत होती है। तो इस तरह से अगर आप सक्सेसफुल लॉगिन कर पा रहे हैं यानी कि आपने यूजर आईडी password अपना डायरी में लिख लिया, उससे सक्सेसफुल लॉगिन कर लिया, डिक्लेरेशन दे दिया, मैंडेटरी डिक्लेरेशन सारे, और फिर अपने डैशबोर्ड में सारा देखिए, ट्रैक देखिए कि कोई पेंडिंग हुआ है क्या। इसमें यहाँ थोड़ी सी कमी है sparsh में कि एक पेंडिंग होने से अगला एक्सेप्ट नहीं करता है, इसको थोड़ी सी sparsh के टीम को सुधार करने की ज़रूरत है। कई बार ऐसे होते हैं छोटी सी त्रुटि रहती है, फिर एक कोई बड़ा त्रुटि मिल जाता है, तो यहाँ मल्टीपल ट्रैकिंग के लिए भी परमिट करना चाहिए और उन्हें जिस तरह से स्टैगर्ड मैनर है इस तरह से वो करके कर सकते हैं, लेकिन लोगों के साइड से इनपुट के लिए वहाँ देना चाहिए। तो आप मेरे साथ निरंतर बने रहते हैं। sparsh की इस खास ट्रेनिंग मैंने खासकर बुजुर्ग लोगों के लिए, बुजुर्ग pensioner, चाहे वो डिफेंस सिविलियन ही हो, अक्सर डिफेंस सिविलियन पूरे साठ साल के बाद रिटायर होते हैं, उन्हें ज़्यादा सहारे की ज़रूरत होती है। हम हमसे कई डिफेंस ऑफिसर ने भी आग्रह किया कमेंट के द्वारा कि आप हमारे बारे में भी बोलें। सर, आप लोग हम हमारे लिए आदरणीय हैं, विशेषकर हम आप सबों को धन्यवाद देते हैं कि आप हमारे चैनल पर आते हैं, देखते हैं, उम्मीद लगा के देखते हैं, अपने जीवन का बहुमूल्य समय देते हैं। इसीलिए हम पर भी दायित्व तो हो जाता है कि जो भी मैं इंफॉर्मेशन दूं रूमर से दूर हो, ऑथेंटिकेटेड हो, और वही मैं आपके सामने लाना चाहता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे Living Happily में बनते हैं, बने रहते हैं। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और फिर मैं इसी श्रृंखला में एक और विशेष विषय के साथ पुनः प्रस्तुत हो रहा हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद सर।